नमस्कार, जैसा कि आप सभी को पता है दिल्ली:MCD के रिजल्ट आ चुके हैं और आम आदमी पार्टी वहां पर विजेता घोषित हो चुकी है। 134 सीटों पर आम आदमी पार्टी जीती और 104 सीटें जीतकर बीजेपी हार गई है। अ, इसके अलावा इस वीडियो में हम आपसे दो विषयों पर चर्चा करेंगे। पहला विषय इलेक्शन से जुड़ा हुआ होगा और दूसरा विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है हिंदुओं के लिए, इसलिए सभी से निवेदन है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अंत तक देखिएगा तथा पसंद आए तो इसे अधिक से अधिक शेयर भी कीजिएगा। तो पहला विषय इलेक्शन से जुड़ा ही है कि 42.35% वोट आम आदमी पार्टी को मिले, 39% बीजेपी को मिले और 12% कांग्रेस को मिले। अब देखा जाए तो पिछले MCD चुनावों के मुकाबले आम आदमी पार्टी के वोट प्रतिशत कम हुए हैं, बीजेपी का वोट प्रतिशत बढ़ा है, लेकिन चूंकि कांग्रेस के वोट प्रतिशत आम आदमी पार्टी की तरफ शिफ्ट हो गए, इसलिए आम आदमी पार्टी विजयी हुई है। आम आदमी पार्टी अधिक सीटें जीत गई है और बीजेपी परसेंटेज वोट ज़्यादा लेने के बावजूद भी हार गई है। टोटल जो वोटों का फ़र्क रहा वो लगभग 2,27,000 वोट का डिफरेंस रहा। बीजेपी 2,27,000 वोट से हारी है, लेकिन अब इस जीत को आम आदमी पार्टी की प्रचंड जीत बोलकर दिखाया जाएगा और केवल भारत में ही नहीं विश्व भर में प्रचार होंगे, एडवर्टाइजमेंट होंगे, बहुत बड़ी जीत आम आदमी पार्टी की दिखाई जाएगी। दूसरी बहुत ज़रूरी और इम्पोर्टेंट बात इस इलेक्शन से निकल के आई कि जो मुस्लिम बहुल वा-, वार्ड थे वहाँ पर आम आदमी पार्टी ने विजय हासिल किया। अब आप समझ सकते हैं इसके बहुत सारे मायने होते हैं, आपको समझना होगा। एक और महत्वपूर्ण बात कि जो बीजेपी के हेड थे, जो मुखिया थे, जो मुख्य चेहरे थे, वो सारे हार गए हैं। उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया क्योंकि उन्होंने काम भी अच्छे नहीं किए थे। बीजेपी के जो, अ, हार हुई है वो भी अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी जगहों पर, अ, यानी कम, बहुत ही कम, अ, सी, अ, मतों से बीजेपी हारी है। ये भी एक, अ, बीजेपी के लिए चिंता का विषय है, सोचना पड़ेगा। भले ही कम अंतर से हारी हो, भले ही वोट प्रतिशत बढ़े हों, लेकिन रिजल्ट तो रिजल्ट होता है। हार हुई है, इस बात को स्वीकारना होगा और इस पर चिंतन भी करना होगा। अब महत्वपूर्ण बात पर हम आ रहे हैं कि जो दंगा प्रभावित क्षेत्र इलाके थे वहां पर जनता ने भाजपा पर भरोसा दिखाया और भाजपा को जिताया है। ये बहुत ही जरूरी, बहुत ही जरूरी खबर है और इसे केवल खबर ना समझे, ये सच्चाई है। सच्चाई ये है कि जब तक पीटेंगे नहीं, जब तक मारे, मार नहीं खाएंगे, तब तक सुधरेंगे नहीं। जी हाँ, बीजेपी को उन इलाकों पर जीत मिली है जो दंगा प्रभावित थे, यानी जहां दंगे हुए थे, जहां हिंदू पिटे थे, मारे गए थे, जहां अशांति फैली थी, वहां पर लोगों को दिखा कि अगर बीजेपी होगी तो ही सब कुछ ठीक रहेगा, इसलिए बीजेपी को जिताया और बाकी लोगों ने किसको जिताया। तो ये एक बहुत ही विचारणीय विषय है। इस हिंदुओं को बहुत गंभीरता से ध्यान देना होगा। ज़रूरी नहीं कि मार खाकर या पिटकर ही सुधरो, अरे पहले ही सुधर जाओ। क्यों अपने भविष्य को, अपने देश के और अपने आने वाले बच्चों के भविष्य को बर्बाद करने में लगे हो।